और गाइस ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो और मेरे Instagram पर इसका आंसर लिखकर खुद देना। और आपने ये Warm Cool न्यूट्रल और आपने ये फॉर्मूला सीख लिया तो आपको क्लाइंट को डिजायर्ड शेड देने में कभी गड़बड़ नहीं होगी। सो गाइस, जो क्लाइंट आपसे डिज़ायर्ड शेड मांगती है कलर में, क्या आप उनको वो डिज़ायर्ड शेड दे पाते हो या नहीं दे पाते हो? अगर आपको लगता है कि डिज़ायर्ड शेड आ जाएगी और वो शेड नहीं आती है, और कभी कभार आपकी डिज़ायर्ड शेड आती है, कभी कभार नहीं आ पाती है, ये प्रॉब्लम आपको अगर कलर में होती है तो गाइस आपको ये कलर फार्मूला पूरा सीखना चाहिए जो आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। अगर आप ये फॉर्मूले को सीख गए तो गाइस आप हमेशा अपने क्लाइंट को वही डिज़ायर शेड दे पाओगे जो क्लाइंट आपको दिखाती है या फिर शेड कार्ड को देखकर पसंद करती है। अगर आप इस वीडियो को फुल देखते हो, पूरा एंड तक देखते हो, तो I hope guys आपको अच्छे से समझ भी आ जाएगा और आपको पता भी चल जाएगा कि आप कहाँ कहाँ गलती करते हो। क्योंकि अक्सर देखा जाता है जब हम क्लाइंट का कलर सेट करते हैं तो कभी कभार तो गाइस वो कलर आ जाता है और कभी कभार वो कलर नहीं आता है। ये अक्सर किस किस के साथ प्रॉब्लम होती है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। वो प्रॉब्लम गाइस क्यों होती है? क्योंकि कलर करने का एक तरीका तो होता ही होता है गाइस, एक कलर के पीछे ना एक फॉर्मूला होता है। उस गाइस फॉर्मूले को लगाने के बाद वो कलर और इजी मेथड में आपको समझ आ जाता है। वो गाइस आपको मैं बताता हूँ, आपको हमेशा क्लाइंट को जब शेड कार्ड दिखाते हो तो उसमें गाइस तीन तरह की शेडें होती है, ठीक है। पहली जो होती है हमारी वो होती है न्यूट्रल शेड, जो सिर्फ वो हो गई जो नॉर्मल छः सात नंबर, नॉर्मल आठ, नॉर्मल नौ, जिसके पीछे कोई रिफ्लेक्शन नहीं है। और गाइस जो दूसरी शेड है वो होती है हमारी वॉर्म। उस शेड कार्ड में वॉर्म टोन्स होती है। वॉर्म टोन्स वाले शेड है कौन सी? जींस कलर ट्यूब के पीछे आपका पॉइंट थ्री होगा, पॉइंट फोर होगा, पॉइंट फाइव होगा, पॉइंट सिक्स होगा। ये सारी वॉर्म टोन की तरफ चले जाते हैं। कुछ शेड कार्ड में ऐसे नंबर होते हैं जिनके पीछे कूल नंबर होते हैं, जैसे कूल वाले पॉइंट एट हो गया, पॉइंट टू हो गया, पॉइंट वन हो गया, पॉइंट सेवन हो गया, इस तरीके के, ठीक है गाइस। ये हम सिर्फ रिफ्लेक्शन की बात कर रहे हैं। पूरा कलर ट्यूब मान लीजिए आपको सेवन पॉइंट सिक्स हो गया, फाइव पॉइंट फोर हो गया, ये सारे वार्म रिफ्लेक्शंस हो गई है, ठीक है। इसको अच्छे से समझने के लिए आपको मैं एक बार रिफ्लेक्शंस भी लिखवा देता हूँ। पॉइंट थ्री जो होता है हमारा वो गोल्ड होता है, <clears throat> ठीक है, गोल्ड, कॉपर, रेड, महोगनी, ये गाइस हमारा जो है ये सारे हमारे कलर जो आते हैं वो वार्म में आते हैं, ठीक है। ये सारे कलर जो हमारे वार्म में आते हैं। कूल कलर कौन से होते हैं गाइस हमारे? कूल कलर जो होते हैं हमारे पॉइंट वन हो गया जो हो गया हमारा एस, पॉइंट टू हो गया हमारा वॉयलेट, पॉइंट एट हो गया हमारा मोका जो होता है हमारा चॉकलेट, पॉइंट सेवन होता है हमारा मैट जो होता है हमारा ग्रीन, ठीक है गाइस। ये जो है हमारी सारी कूल फैमिली है, ठीक है। तो शेड कार्ड जब आप दिखाते हो तो क्लाइंट जो आपसे शेड पसंद करती है, मान लीजिए क्लाइंट ने जो आपसे शेड पसंद करा है वो पसंद किया है खाली एट नंबर का, कोई न्यूट्रल शेड मांगे सिर्फ एट नंबर की, आठ, तो आप क्या करोगे, आठ नंबर लगा के अपने फोर्टी वॉल्यूम में डिपॉजिट कर दोगे, या फिर आठ नंबर का अंडरकोट ला के एट नंबर को ट्वेंटी वॉल्यूम में डिपॉजिट कर दोगे, तो इस शेड आपकी आ जाएगी। गाइस अगर कलर इतना आसान होता तो कलर के मतलब सिलेबस इतना ज़्यादा नहीं होता, ठीक है। हमें कलर को करने के लिए मैं आपको हमेशा कहता हूँ एक अंडर कोट की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए और वार्म और कूल कलर की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। देखिए इसका एग्जाम आंसर होगा गाइस, देखिए आपको एट लेवल तक जाना है, पहले आपने डिजायर्ड शेड लिख ली, अब इसका अंडर कोट क्या होगा हमारा, येलो। अगर हम लिफ्टिंग आठ तक जाएंगे तो ये येलो तो विजिबल होगा ही होगा येलो, तो इसको हमें न्यूट्रलाइज करना पड़ेगा, हमें कलर ट्यूब जो यूज़ करना पड़ेगा वो एट पॉइंट टू करना पड़ेगा, तब जाके हमारा एट नंबर आएगा। एट नंबर क्यों आएगा, देखो कूल करने, कूल करने के बाद आपको एक न्यूट्रल शेड मिल रही है, वो क्यों, इसके पीछे भी गाइस एक फॉर्मूला है, और इस फॉर्मूले को अगर आपने अच्छे से ध्यान से समझ लिया, रट्टा नहीं मारना आपको, रट्टा आपको नहीं मारना है, आपको ध्यान से समझना है। वो फॉर्मूला क्या है मैं आपको बताता हूँ। देखिए कलर बता दी मैंने, Warm Cool न्यूट्रल में ही होता है। जो कलर Warm Cool न्यूट्रल में होता है तो आपकी डिजायर शेड भी इसी में ही होगी, या तो क्लाइंट वार्म कलर मांगेगी या तो कूल या फिर न्यूट्रल, ठीक है। इसके बाहर कोई शेड है ही नहीं, ठीक है। अगर आप वार्म कलर के ऊपर वार्म कलर करते हो, ये इसके ऊपर मैंने इस फॉर्मूले को एक, एक आध वीडियो में और समझा रखा है, लेकिन उन मतलब क्या है कि लोगों को अच्छे समझ नहीं आ पाता, क्योंकि क्या करते हैं वो लोग वीडियो को ना प्रॉपर अच्छी तरीके से देखते नहीं है। अगर आप ध्यान से देखोगे समझ आएगा। वार्म प्लस वार्म बराबर वार्म वार्म, ठीक है। गरम पे गरम डालोगे, आग के ऊपर आग डालोगे तो आग बुझेगी थोड़ी, गरम ही तो होएगी, डबल वार्म हो जाएगा। अब वार्म के ऊपर आप कूल कलर कोई कर रहे हो तो आपका रिजल्ट, रिजल्ट जो होगा वो होगा न्यूट्रल। अगर आप वार्म कलर के ऊपर कोई न्यूट्रल रिजल्ट कर रहे हो, वो आपका रिजल्ट आएगा वॉर्म, ऊपर डबल था नीचे सिंगल वॉर्म है। अब अगर आप वार्म कलर के ऊपर अगर आपको कूल रिजल्ट चाहिए तो आपको क्या करना पड़ेगा, डबल कूल की सीरीज उस पर डिपॉजिट करनी पड़ेगी, तब जाके आएगा आपका कूल। यहाँ थोड़ा गड़बड़ हो जाती है समझने में आप लोगों को, क्योंकि आपको अच्छे से समझना बहुत ज़रूरी है। देखिए ये जो वॉर्म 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 है सारे, ये तो गाइस हमारे हो गए हैं अंडरकोट। अंडरकोट को हमारा कूल होता है, बस ये देखिए गाइस, ये अंडरलाइंग पिगमेंट है जिसे अंडरकोट बोलते हैं। कहीं कहीं से आपको लग रहा है इसमें कोई कूल लग रहा है, ये डार्क रेड, रेड कौन सा होता है, warm red, warm warm warm, red orange warm, orange warm, yellow gold, yellow yellow, सारे वार्म है ये अंडरकोट। तो ये सीरीज हमारी अंडरकोट को ही दर्शाती है। ये है हमारे अंडरकोट, और ये जो हम इसमें चेंज चेंज करके डाल रहे हैं ये है हमारी डिपॉजिट जो हम क्लाइंट के बालों पे कर रहे हैं उनके डिज़ायर शेड, और ये जो हमें रिजल्ट मिल रहा है। ठीक है, अब इसको समझने के लिए आपको ये लर्न करना पड़ेगा और एक दो कलर की एक्सरसाइज को सॉल्व करते क्वेश्चन को आपको जब जाके समझ आने वाला है। तो स्टार्ट करते हैं, समझते हैं अच्छे से, इस फॉर्मूले को लगा के ही समझेंगे, साथ में फॉर्मूला खोल के रखूँगा मैं ताकि आपको अच्छे से जो है वो समझ आ सके। तो पहला है, तो देखिए क्लाइंट के बाल जो है चार नंबर के हैं और जो शेड अप्लाई यानी कि उनको जो डिज़ायर शेड चाहिए वो 5.6 से चाहिए। 5.6 यानी कि कलर उन्होंने कौन सा मांगा है हमसे, वार्म। पॉइंट सिक्स क्या है हमारा, वार्म है ना, तो उन्होंने हमसे वार्म रिजल्ट मांगा है। तो गाइस 5.6 पहले हम लिखेंगे कि कौन सा चाहिए, उसे डिज़ायर शेड लिखेंगे। अब कौन सा वॉल्यूम यूज़ होने वाला है, 20, चार नंबर से 20 वॉल्यूम कितने लिफ्ट पे जाएगा, 6 पे। 6 नंबर का अंडर कोट क्या होता है, 1 2 3 4 5 6, 6 नंबर का अंडर कोट हो गया आपका ऑरेंज, यहाँ पे ऑरेंज लिख दिया। ठीक है, अब जो रेड कलर है हमारा वॉर्म है, कूल है, वॉर्म है, वॉर्म यहाँ लिख दिया, प्लस डाल दिया। ऑरेंज हमारा वॉर्म है, कूल है, वॉर्म है, तो यहाँ वॉर्म लिख दिया, तो warm plus warm double warm. ये देखिए फॉर्मूला जो हमारा कहता है warm plus warm double warm.
Warm plus warm double warm, आपका जो रिजल्ट आएगा वो फाइव पॉइंट डबल सिक्स आ जाएगा, ठीक है। अब डबल वॉर्म हो सिंगल वॉर्म हो, वॉर्म वॉर्म ही दिखेगा आपको, ठीक है। थोड़ा वाइब्रेंट दिखेगा चलेगा, ठीक है। और वाइब्रेंट चाहिए डबल सिक्स कर सकते हो, फाइव पॉइंट डबल सिक्स। अब बात करते हैं चार से छः पे जाना है। छः कौन, आप छः को पहले समझेंगे। छः नंबर क्या है, वो मैं कूल एंड न्यूट्रल है। मैंने क्या बताया था आपको, न्यूट्रल जो होती है सिंगल संख्या वाले, सिंगल संख्या मांगी है, इनके पीछे कोई रिफ्लेक्शन नहीं है। चार से छः पे जाना है, ठीक है। तो चार नंबर के अब बालों को छः पे ले जाने के लिए ट्वेंटी वॉल्यूम यूज़ करोगे। पहले इसका लिख लेंगे डिजायर शेड छः, ठीक है, छः लिख लिया। अब ट्वेंटी वॉल्यूम से आप चार से दो लेवल लिफ्ट करोगे तो अंडरकोट आपका आएगा ऑरेंज, जो ऊपर आया था। अब Neutral Shade छः नंबर है तो न्यूट्रल न्यूट्रल ही है, ये न्यूट्रल लिख दिया। ऑरेंज क्या है हमारा, वॉर्म, तो वॉर्म लिख दिया। Warm plus neutral, neutral plus warm बोल लो या वॉर्म प्लस न्यूट्रल बोल लो, तो वॉर्म बनता है। देखिए वॉर्म प्लस न्यूट्रल वॉर्म बनता है, ऐसी वार्म प्लस न्यूट्रल वॉर्म बनता है, ठीक है। तो आपका रिजल्ट क्या आया, वॉर्म। लेकिन यहाँ हमारी गड़बड़ हो जाती है, फॉर्मूला हमें बता रहा है कि रिजल्ट वॉर्म आएगा, तो आप क्लाइंट को तो चाहिए खाली छः नंबर के हेयर, तो फिर रिजल्ट का आया न्यूट्रल का, रिजल्ट तो हमारा वॉर्म आया है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, रिजल्ट हमें क्या चाहिए, न्यूट्रल। तो मैंने क्या होता है, ये सारी लाइन वाले हमारे क्या है, रिजल्ट है हमारे, तो हम न्यूट्रल पर जाएंगे। और न्यूट्रल कब आएगा, जब हम कूल कलर करेंगे। कूल कलर करने का मतलब यहाँ है, जब हम यहाँ सिक्स पॉइंट वन कलर करेंगे तब जाके हमारा न्यूट्रल आएगा। सिक्स पॉइंट वन क्या है फिर हमारा, ब्लू। ब्लू कौन सा होता है, कूल। तो कूल प्लस ये ऑरेंज, कूल प्लस ऑरेंज, यानी कि ऑरेंज क्या है, warm. Cool plus warm neutral, cool plus warm neutral. ये साइज सारी एक्सरसाइज आपको इसी तरीके से करनी है। और गाइस ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो और मेरे Instagram पर इसका आंसर लिखकर खुद देना। अगर ये भी मैं सुलझा दूंगा आप बिल्कुल नहीं समझ पाओगे। मैं चाहता हूँ दो तीन क्वेश्चन आप खुद सुलझाएं और इनके आंसर मैंने लिखे हुए भी है, आप कोई नहीं आंसर देख सकते हो, लेकिन इस आंसर को लिखे हुए को आपको समझना है। अगर आप मेरे को अच्छा लगेगा कि अगर आप मेरे Instagram पर खुद ही खुद ही सोल्व करके इसका आंसर दोगे तो Instagram की आईडी मैं अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। अगर आपने वीडियो एंड तक देखी है तो मेरे डिस्क्रिप्शन में जाना, उधर इंस्टा आईडी मेरी होगी, उधर मेरे को सबकी फ़ोटो क्लिक करके भेज देना अपनी राइटिंग में, ये मेरे स्क्रीनशॉट मत भेज देना, अपनी राइटिंग में सोल्व करके भेजना। और गाइस अगर आपने ये चीज़ सीख ली और आपने ये Warm Cool न्यूट्रल और आपने ये फॉर्मूला सीख लिया, तो आपको क्लाइंट को डिज़ायर्ड शेड देने में कभी गड़बड़ नहीं होगी। So guys I hope guys आपको अच्छी वीडियो समझ आ गई होगी। इसी तरीके की Color Theory के और भी अगर आपको पार्ट चाहिए, क्योंकि बहुत सारे फॉर्मूलेस होते हैं कलर को समझने के लिए, तो इसी तरीके की वीडियो अगर आपको चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना गाइस बिल्कुल मत भूलना। कमेंट से ही मुझे पता चलता है कि नेक्स्ट पार्ट क्या लाना है। कमेंट इस पर अगर ज़्यादा से ज़्यादा आएगी तो मैं इसी तरीके के पार्ट आगे लेकर आऊँगा। तो गाइस मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। Okay, take care.